दोस्तों मैं दीपक DG Optimization की तरफ से आपका स्वागत करता हूं। पिछले tutorial में हम लोग कंपैरिजन operator के बारे में देखे थे। इस इस वीडियो tutorial में हम लोग देखेंगे Increment और decrement operator किस तरह से PHP में काम करता है और इसे किस तरह से हम लोग PHP में यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Increment या decrement operator वो होता है जब किसी variable की वैल्यू को हम लोग को Increment या decrement करनी होती है। इसमें जो जैसे इसमें अगर आप हम लिखें तो इसमें लिख सकते हैं प्लस प्लस डॉलर एक्स, ठीक है, प्लस प्लस डॉलर एक्स, ये होता है Pre-increment, आप इसको बोल सकते हैं। ये Pre-increment operator कहलाता है Increment और decrement में। इसी तरह से हम लोग यहाँ पर ये Pre-increment हो गया। इसी तरह से हम लोग कह सकते हैं माइनस माइनस जो हो गया प्री Pre-decrement operator, ठीक है, इसको हम लोग कह सकते हैं Pre-decrement operator, ठीक है। इसी तरह से आता है पोस्ट इंक Post-increment और Post-decrement, जिसमें प्लस प्लस साइन आगे की तरफ लगता है, ठीक है, और यहाँ पे माइनस माइनस का साइन लगा देंगे, ये हो जाएगा Post-decrement, ठीक है। इस तरह से इसके इसको हम लोग लिखते हैं। एग्जाम्पल के साथ हम लोग इसको अभी देखते हैं। ये हो गया Post-increment और Post-decrement यहाँ पर हो जाएगा ये operator. तो ये चार तरह के operator इसमें आते हैं, post pre increment, pre decrement, post increment और Post-decrement, ठीक है। ये चार तरह के operator यहाँ पे आते हैं। तो इसको हम लोग यूज़ कैसे करते हैं, चलिए हम लोग देख लेते हैं। देखिए ये जो Pre-increment operator होता है ये पहले वैल्यू को ऐड करता है फिर डिस्प्ले करता है। ये Pre-decrement operator होता है, ये पहले वैल्यू को माइनस करता है फिर उसके बाद एक से माइनस करता है। यानी कि अगर इसकी वैल्यू दस है तो ये पहले उस दस में एक जो ये Pre-decrement Pre-increment में पहले जैसे मान लीजिए अगर x की वैल्यू दस है तो ये इसमें क्या करेगा, दस में पहले एक ऐड करेगा, यानी कि इसकी वैल्यू x की वैल्यू ग्यारह करेगा, फिर इसके बाद इसको डिस्प्ले करेगा या और उसी तरह से या उसकी वैल्यू सेव करेगा उस variable में। इसी तरह से Pre-decrement में क्या है कि पहले अगर मान लीजिए x की वैल्यू टेन है तो उसमें से वो एक वैल्यू पहले माइनस करेगा वन, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी नाइन और फिर इसके बाद इसको डिस्प्ले करेगा या variable में सेव करेगा। Post-decrement में क्या है कि पहले डिस्प्ले करेगा उसके बाद वैल्यू ऐड करेगा। इसी तरह से Post-decrement में है कि पहले डिस्प्ले करेगा और बाद में वैल्यू माइनस करेगा। तो चलिए इसका एग्जांपल देख ले करके देख लेते हैं एक बार कि ये किस तरह से काम करते हैं। तो एग्जाम्पल में हम लोग देखते हैं, जैसे मान लीजिए कोई वैल्यू है, कोई variable है डॉलर ए हमने ले लिया यहाँ पर और इसकी वैल्यू हमने लिख दी दस, ठीक है। मान लीजिए डॉलर ए को हमने वैल्यू हमने दस असाइन कर दी असाइनमेंट operator की मदद से, ये हमने दस वैल्यू इसमें असाइन कर दी, ठीक है। अब हम लोग इसको इको कराते हैं, echo plus plus dollar, echo plus plus और डॉलर एक्स। देखिए इको प्लस प्लस हमने कर दिया तो इसमें डॉलर एक्स नहीं डॉलर ए, ए हमने लिया है वहाँ पर, तो हमने ये इसकी वैल्यू ए, अब यहाँ पे ए की वैल्यू दस है और हमने प्लस प्लस पहले लगाया तो ये इको इसको ग्यारह करना चाहिए। चलिए देखते हैं हम लोग यहाँ पे क्या आता है। ये देखिए इसकी वैल्यू ग्यारह आ गई। अगर हम लोग यहाँ पे माइनस माइनस पहले लगा देंगे तो इसकी वैल्यू नाइन कर देगा। देखिए यहाँ पर इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, नाइन। तो और अगर हम लोग यही माइनस माइनस उठा करके इसको इधर लगा देते हैं तो ये इसकी वैल्यू दस ही प्रिंट करेगा, ठीक है। देखिए इसकी वैल्यू ये दस ही प्रिंट किया क्योंकि उसके बाद इसने इसकी वैल्यू डॉलर ए की वैल्यू को माइनस किया है। तो अगर हम लोग यहाँ पर एक ब्रेक ले लेते हैं इको, यहाँ पर हमने एक ब्रेक ले लिया, ये जो एच टी एम एल का टैग है जिसको हम लोग लाइन ब्रेक के लिए यूज़ करते हैं, ये हमने ले लिया ब्रेक। और उसके बाद हम लोग यहाँ पे डॉलर ए की वैल्यू इको कराते हैं, इको डॉलर ए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर जो इको करा रहे हैं यहाँ पर वैल्यू टेन प्रिंट करेगा, लेकिन जो सेकंड वाला आएगा वो नाइन आना चाहिए क्योंकि यहाँ पर एक में दो, एक माइनस कर दिया गया है। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं इसको, ये देखिए इसकी वैल्यू नाइन आ गई। यानी यहाँ पे ये पहले वैल्यू प्रिंट कर दिया, फिर उसके बाद उसने माइनस किया, उसको वैल्यू को डॉलर ए में स्टोर कर लिया। अगर हम उसको बाद में प्रिंट कराते हैं तो उसकी वैल्यू देखिए यहाँ पर डॉलर ए की नाइन आ रही है यहाँ पर, ठीक है। इसी तरह से हम लोग यहाँ पे प्लस प्लस भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोग इसको प्लस प्लस यूज़ करेंगे तो ये पहले दस प्रिंट करेगा और बाद में ग्यारह। देखिए यहाँ पर इसने पहले दस प्रिंट किया और बाद में उसकी वैल्यू एक ऐड करके ग्यारह कर दी, ठीक है। तो ये बाद में ऐड करता है, अगर बाद में लिखते हैं और पहले लिखते हैं तो पहले ऐड करता है। पहले लिखते हैं प्लस प्लस को तो माइनस माइनस को तो पहले माइनस करेगा, बाद में लिखते हैं माइनस माइनस को तो बाद में माइनस करेगा। तो इस तरह से हम लोग इसको याद कर सकते हैं। तो Increment और decrement operator में आज के लिए बस इतना ही। आज के वीडियो tutorial में बस इतना ही। अगले वीडियो tutorial में मैं लॉजिकल operator के साथ आऊँगा। आप प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, subscribe ज़रूर करिए ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद।